Om Shanti. आज की दुनिया में सबसे बड़ी गिफ्ट है peace ऑफ mind, जो हम अपने आप को दे सकते हैं, जो हम दूसरों को दे सकते हैं। मन की शांति। लेकिन ये मन की शांति कहाँ से आएगी, कैसे आएगी? क्योंकि हमारे जीवन में कई सारी परिस्थितियां आती है। What happens, it doesn't matter, but what happens in your mind, that matters. हमारे जीवन में जो चल रहा है यह महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन हमारे जीवन में जो चल रहा है उसके प्रति हमारा विजन कौन सा है, परसेप्शन कौन सा है और इंटरप्रिटेशन कौन सा है, इसी आधार से मन शांत होता है या अशांत। और इसीलिए आज हम अपने मन के विचारों को बहुत केयरफुली चूज करें, जिससे मन की शांति बढ़े। उन विचारों से हम अपने आप को अलग करें जो मुझे दुखी करें। और इसी के लिए चलिए आज हम एक बहुत सुंदर meditation करते हैं, शांति का meditation. एकदम रिलैक्स होके बैठे, शांत होके बैठे, अपने शरीर को एकदम रिलैक्स कर दीजिए। जो विचार आपको देते जाएंगे आप उन्हें विजुलाइज करते जाएं। जैसे जैसे विजुलाइज करते जाएंगे वैसे वैसे उसकी एकाग्रता बढ़ती जाएगी, तो शांति की अनुभूति अपने आप होती जाएगी। चलिए अपने आप को स्थिर कर देते हैं।
Visualize करें सागर को। सागर के किनारे हम खड़े हैं और देख रहे हैं सागर की लहरों को। सागर की लहरें किनारे पर आ रही है और वापस जा रही है। कितना आवाज है उन लहरों का। लहरों से होते हुए सागर के अंदर जाओ, मध्य में जाओ, तो वहां सागर शांत है। और इसके भीतर जाओ तो सागर और शांत है, स्थिर है। मेरा मन भी एक सागर की तरह है। मेरे जीवन में जो परिस्थिति आती है, उस परिस्थिति के लिए जो भी संकल्प करते हैं वो इन लहरों की तरह है। परिस्थिति भी एक लहर की तरह है। ये परिस्थिति जो भी आती है वापस चली जाएगी, परमानेंट नहीं रुकेंगे। मुझे तो साक्षी होकर बस अपने विचारों को देखना है। इस समय मेरे जीवन में चलने वाली जो भी परिस्थिति है उसके प्रति आने वाले विचारों को मैं देख रहा हूं, डिटैच होकर, और सोचता हूं, कोई भी परिस्थिति परमानेंट नहीं, परिवर्तनशील है। मुझे तो सागर की तरह भीतर से एकदम स्थिर रहना है। स्थिर रहने के लिए मैं विचार करता हूं, मुझे शांति से सोचना है। मैं अपने आप को संकल्प देता हूं, मैं शांति की ऊर्जा हूं, मैं शांति का सितारा हूं, मैं शांति से भरपूर हूं। मेरा स्वधर्म ही है शांति, शांति। मेरा गुण है शांत रहना। जो परिस्थिति आए मैं उसका सामना शांति से करूंगा। मैं अपने मन को शक्तिशाली बनाता हूं और उसके लिए मैं अपनी विशेषताओं को देखता हूं। मेरे अंदर कौन सी विशेषताएं हैं जिन विशेषताओं के आधार से मेरे मन की स्थिरता बढ़ती जाएगी।
मेरा सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। मैं उनको याद करता हूं। मैं अपने अंदर के गुणों को देखता हूं। मेरे अंदर ऐसे कौन से गुण हैं जिन गुणों को याद करने से मेरी शक्ति बढ़ेगी। मैं उन्हें याद करता हूं। और अब ये याद करने से मेरा मन तैयार है हर परिस्थिति का सामना करने। अब मेरा मन एकदम स्थिर है, शांत है। मैं शांति की ऊर्जा हूं। मैं शांति का पुंज हूं। मुझसे शांति की प्रकंपन, शांति की लहरें सागर की तरह चारों ओर फैल रही है। विजुलाइज मुझ सितारे से शांति की लहरें सागर की तरह चारों ओर फैल रही है। मैं बहुत शांति का अनुभव कर रहा हूँ, बहुत पावरफुल अनुभव कर रहा हूँ। सारा वातावरण एकदम शांत स्वरूप, पॉजिटिव बन रहा है। ओम शांति। इसी का अभ्यास आज सारा दिन करें, हमेशा करें, रोज सुबह और रोज शाम को अगर हम ये शांति का meditation करेंगे जिससे हमारी मन की शक्ति बढ़ेगी, तो आप मिरेकल्स देखोगे आपके रिश्तों में, आपके परफॉर्मेंस में, आपके इंटरैक्शन में और आपके मन में। Because the biggest asset in the world is peace of mind. The biggest gift in the world is peace of mind. और इसलिए इसे रोज, इस असेट को, इस गिफ्ट को रोज बढ़ाते रहिए। ओम शांति।